जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं MP Ded second round merit list के बारे में। तो दोस्तों, आपके लिए गुड न्यूज़ है कि MP Ded की जो सेकंड राउंड की आज हमारी मेरिट लिस्ट आने वाली थी 24 जून को, वो हमारी मेरिट लिस्ट 24 जून को आज अनाउंस कर दी गई है। ठीक है, तो अगर आपने MP Ded में एडमिशन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग किया था तो दोस्तों यहाँ पर सेकंड राउंड का अलॉटमेंट लेटर यानी कि मेरिट लिस्ट आ चुकी है। हमें कैसे चेक करना है सारी इन्फॉर्मेशन मैं बताऊंगा। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा डायरेक्टली, उस पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाना है या आर एस के आप सर्च करोगे तो आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे। यहाँ पर दोस्तों डीएलएड काउंसलिंग आपको दिखाई देगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, बहुत सारे टैब दिखाई देंगे, इनमें से आप जो टैब दिखाई दे रहा है दूसरे नंबर पर, जैसा कि मैं हाईलाइट करके आपको दिखा रहा हूँ, जो एक तो आवश्यक सूचना है, एक काउंसलिंग गतिविधियां, तो दूसरे नंबर पर जो टैब दिखाई दे रहा है ना काउंसलिंग गतिविधियां वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में दोस्तों फर्स्ट नंबर पर ही लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, print second round allotment letter, जो कि 24 जून को 1 बजे के टाइम पर अनाउंस कर दिया गया है, 29 जून तक एक्टिवेट रहेगा। यहाँ पर आपको पता चलेगा कौन सा कॉलेज मिला है और कौन सा कॉलेज नहीं मिला है। अगर कॉलेज मिल जाएगा तो कॉलेज का नाम दिखेगा, अगर नहीं मिला होगा तो वहाँ पर नाम नहीं दिखेगा, no college initiate to you दिखाई देगा। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या करना है, अपना कॉलेज चेक करना है, तो हम यहाँ से कॉलेज चेक करेंगे। इसके लिए हमें इस पर क्लिक कर देना है। हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर डाल देना, डेट ऑफ बर्थ डाल देना और आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम या चॉइस फिलिंग टाइम जो पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड डाल देना, कैप्चा कोड का आंसर डाल देना, सिक्स प्लस एट का जो भी आंसर आएगा, और आपके केस में कैप्चा कोड अलग अलग आ सकता है। Log in to view allotment पर आपको क्लिक कर देना। चलिए यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों एक बात भी समझना कि अगर आपके अलॉटमेंट लेटर में आपका नाम आ जाएगा तो इस तरह का एक मैसेज भी आएगा। फर्स्ट राउंड का मैं आपको मैसेज दिखा रहा हूँ, ठीक है, इस तरह का एक मैसेज भी आ जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट कर दिया जाता है। अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं होगा तो फिर आपको ये मैसेज नहीं दिखाई देगा। ठीक है, ये फर्स्ट राउंड का मैसेज है, इसलिए मैंने सोचा आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों अब हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, जब हमारा किसी कॉलेज में नाम आ जाता है तो यहाँ पर दोस्तों अलॉटेड कॉलेज का नाम हमें दिखाई देगा और साथ ही ऊपर जो दिखाई देंगी वो डिटेल दिखाई देगी, पर्सनल डिटेल, जो कि मैंने ब्लर की हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर अलॉटेड कॉलेज में जो भी आपको कॉलेज अलॉट होगा उसका नाम आपको दिखाई देगा। अब हमें क्या करना है, अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, व्यू अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करना है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। हमारा अलॉटमेंट लेटर जो कि डाउनलोड हो चुका है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। आपको कौन सा कॉलेज अलॉट किया गया है उस कॉलेज का नाम अलॉटेड स्टेटस में दिखाई दी जाएगा। ठीक है, तो जैसा कि देख पा रहे हैं जो भी कॉलेज मिला है उसका नाम दिखाई दे रहा है हमें। ठीक है, डीएलएड दिखाई देगा, किस आपको जो सीट अलॉट हुई है वो कौन सी कैटेगरी से हुई है सीट अलॉट वो भी दिखाई देगी। साथ ही आपका ग्रुप कौन सा है वो भी आपको दिखाई देगा। ये सारी चीज़ें दिखाई दी जाएंगी। अगर दोस्तों आप मान के चलिए ओबीसी के स्टूडेंट है और आपको सीट जनरल से अलॉट होती है तो कोई भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि क्या होता है जब आपकी परसेंट जनरल के बराबर होती है तो आपको जनरल की सीट अलॉट की जाती है। अगर मान के चलिए आप एसटी के स्टूडेंट हैं और अगर आपका परसेंट जनरल के कट ऑफ के बराबर आ रहा है तो इसका मतलब है आपको एसटी की सीट ना मिलकर आपको जनरल की सीट मिलेगी। तो अगर आपको जनरल की सीट मिल रही तो इससे आपको घबराना नहीं है। आपको क्या करना है, अब इसका एक प्रिंट आउट निकाल लेना है, ठीक है। प्रिंट आउट निकालने के बाद में आपको क्या करना है, आपको जो भी कॉलेज अलॉट किया गया है, चाहे आपका गवर्नमेंट कॉलेज हो चाहे आपका प्राइवेट कॉलेज हो, उस कॉलेज में जाकर अपने जो डॉक्यूमेंट है उन डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करवा लेना है। जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएंगे, वेरीफाई होने के बाद में आपको अपनी क्या करनी है, अपनी फीस भरनी होगी। फीस आपको कैसे भरनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिला है तो फिर आपकी जो फीस जमा होगी वो ऑनलाइन होगी और नौ हज़ार रुपये आपको जमा करनी है। लेकिन अगर आपको कोई प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ है और आपको उस कॉलेज में एडमिशन लेना है तो फीस जमा करने के लिए आपको कॉलेज में ही जाना होगा, यानी कि आपकी जो फीस जमा होगी वो कॉलेज में ही जमा होगी, ठीक है। और कितनी फीस जमा होगी वो भी आपको कॉलेज से ही पता चलेगा, ठीक है। गवर्नमेंट स्टूडेंट गवर्नमेंट कॉलेज की फीस यहाँ से आपको जमा करनी नौ हज़ार रुपये, ठीक है। और बाकी की जो फीस होगी वो कॉलेज में जमा होगी। लेकिन जो प्राइवेट कॉलेज की फीस होती है वो कॉलेज में जमा होती है। अब प्राइवेट कॉलेज की फीस कितनी लगेगी इसके बारे में आपको कॉलेज से ही पता चलेगा। तो एक बात ध्यान रखना, मान के चलिए आपको कोई प्राइवेट कॉलेज मिल गया, ठीक है, तो ए नाम का प्राइवेट कॉलेज मिला है, इस कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले उस कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर पूछ लेना कि कितनी फीस लग रही है। पता चले कि आप फीस जमा कर दी आपने अभी प्रेजेंट में फर्स्ट सेमेस्टर में पाँच दस हज़ार और बाद में पता चले एक लाख रुपए फीस है। तो ऐसा नहीं करना है, आपको कॉलेज में जाकर प्राइवेट में पूरा फीस स्ट्रक्चर समझ लेना है, क्योंकि प्राइवेट वाले क्या करते हैं, उल्टी सीधी फीसें लेते हैं, कोई उनकी निर्धारित फीस नहीं होती जिस तरह से गवर्नमेंट की फीस होती है। तो पहले अपना फीस स्ट्रक्चर समझ लेना गवर्नमेंट जो कि प्राइवेट कॉलेज में जाकर, उसी के बाद उस कॉलेज में एडमिशन लेना। बात समझ में आ गई है, अन्यथा फिर बाद में आप पछताओगे। ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट के साथ हुआ, इसलिए मैंने सोचा आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो वीडियो को शेयर कर देना। मिलता है अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।